नमस्कार दोस्तों, मैं Ramu Kumar Yadav education classes Ramu में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैं jivan kaushal के प्रैक्टिस सेट सिक्स पर आ गया हूं, यानी कि छठवां प्रैक्टिस सेट लेकर आ गया हूं। इससे पहले मैंने पांच प्रैक्टिस सेट कराया, उसकी वीडियो अपलोड कर चुका हूं, प्लेइंग लिस्ट भी बनाया हूं, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दिया हूं, तो वहां से भी जाकर आप वीडियो देख सकते हैं। अगर इस वीडियो की पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाना पड़ेगा, उसके लिए मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हूँ उसका भी, ठीक, तो वहाँ से जाकर आप वीडियो प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्त, हम सीधे चलते हैं प्रश्न नंबर वन की बात करते हैं, प्रैक्टिस सेट छठवें का। किस विद्वान के अनुसार अनि अनिच्छुक उद्दीपक द्वारा किस व्यवहार की जाने वाली प्रशासनिक क्रिया दंड है? तो ये किस विद्वान का कथन है? तो ये कथन जो है रेबर का है। तो देखिए कुछ परिभाषाएं हैं जो आपको याद करनी पड़ती है डायरेक्टली, तो ये रेबर ने कहा है, ठीक। अब चलिए अगला प्रश्न है। अगला प्रश्न कह रहा है कि अभिवृत्ति किसी मनोविज्ञान वस्तु से संबंधित धनात्मक या ऋणात्मक प्रभाव की मात्रा है। अभिवृत्ति यानी एटीट्यूड से संबंधित यह मत किसका है? तो अभिवृत्ति से संबंधित ये जो मत है या परिभाषा भी कह सकते हैं, तो ये किसका परिभाषा है? तो ये परिभाषा है एल एल थर्स्टन थर्स्टन का। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, ठीक। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न प्रश्न नंबर तीन कह रहा है कि असमानता को दूर करने के लिए किस प्रकार की कार्रवाई की जानी चाहिए? तो असमानता को दूर करने के लिए किस प्रकार की कार्रवाई की जानी चाहिए? ऑप्शन ए सकारात्मक, ऑप्शन बी नकारात्मक, ऑप्शन सी विरोधात्मक और ऑप्शन डी प्रभावात्मक। तो देखिए असमानता को दूर करने के लिए सबसे बढ़िया कार्रवाई अगर की हम बात करें तो वो सकारात्मक कार्रवाई की मानी जाती है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका तीसरा का। अब चलते हैं प्रश्न नंबर चौथे पर। प्रश्न नंबर चौथा कह रहा है, प्रश्न नंबर चौथा कह रहा है कि प्रश्न नंबर चौथा कह रहा है वह मूल्य क्या कहलाते हैं जो बिना किसी भेदभाव के कानूनी दृष्टि से सभी को एक समान मानकर अपने धर्म और भाषा को अपनाने एवं समान सम्मान पूर्वक जीने का अधिकार देता है। तो वह मूल्य क्या कहलाते हैं? तो वह मूल्य जो है ऑप्शन ए कह रहा है राजनीतिक मूल्य, ऑप्शन बी सामाजिक मूल्य, ऑप्शन सी संवैधानिक मूल्य और ऑप्शन डी कानूनी अधिकार। तो वह मूल्य क्या कहलाते हैं? संवैधानिक मूल्य कहलाते हैं। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा इसका चौथा का। अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। पांचवा प्रश्न, पांचवा प्रश्न कह रहा है कि संविधान के अनुच्छेद किस अनुच्छेद में लोकतांत्रिक स्वतंत्रताओं को सुनिश्चित करने का प्रयास किया गया? तो सबको बताया कि स्वतंत्रता का अधिकार की कहाँ से, तो उन्नीस में है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका।
अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न कह रहा है कि jivan kaushal का वह कौन, वह jivan kaushal का वह कौशल जो हमारी भावनाओं, आवश्यकताओं, इच्छाओं तथा विचारों के स्पष्ट संप्रेषण में सहायक है, वह क्या है? तो ऑप्शन ए आग्रहिती आग्रहिता, ऑप्शन बी निर्णय लेना, ऑप्शन सी संवेदना और ऑप्शन डी आत्मबोध। तो वह क्या है? jivan kaushal का वह कौशल कौन सा जो हमारी भावनाओं, आवश्यकताओं, इच्छाओं तथा विचारों के स्पष्ट संप्रेषण में सहायक है, तो वह है आग्रहिता। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका छठवां का। अब चलते हैं प्रश्न नंबर सात पर। प्रश्न नंबर सात कह रहा है कि स्वयं को दूसरे के स्थान पर रखने तथा उनकी नज़र में स्थिति को अप, देखने, मैं अपने स्थिति को देखने व समझने का सामर्थ्य है, वह परान वो क्या कहलाता है? तो वह परानुभूति कहलाता है। परानुभूति मतलब अपने आप को उसके अनुभूति समझना। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका सातवां का। अब चलते हैं प्रश्न नंबर आठ पर। प्रश्न नंबर आठ कह रहा है कि वातावरण के संपर्क में आने पर किस प्रकार का प्रेरक विकसित होता है? तो किस प्रकार का प्रेरक विकसित होता है? तो वातावरण से सबको पता है, अर्जित प्रेरक विकसित होता है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा इसका। अब चलते हैं प्रश्न नंबर नौ पर। प्रश्न नंबर नौ कह रहा है कि शिक्षक की कथनी और करनी में अंतर नहीं होना चाहिए, ये कथन किस वैज्ञानिक यानी कि किसका है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो इस कथन को जो है महात्मा गांधी जी ने कहा था। स्टेटमेंट ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको याद रखेगा। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा नौवां का। अब चलते हैं प्रश्न नंबर दस पर। प्रश्न नंबर दस कह रहा है कि अभिप्रेरणा के संबंध में छात्र की वो आवश्यकता जिससे उसको सर्वप्रथम पूरा करना चाहिए संबंधित है, तो कौन है? तो सबको पता है कि वो शारीरिक आवश्यकता होती है, फिर उसके बाद सामाजिक आवश्यकता, ऐसे क्रम होता है, मैस्लो ने बताया था। तो ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा इसका। तो ये थे हमारे प्रैक्टिस सेट छः के दस प्रश्न मैंने इसमें कवर किया। अगर वीडियो पसंद आ रहा होगा तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। चलिए दोस्त वीडियो को समाप्त करते हैं। Thank you, thank you for watching this video.